देश चलता नहीं, बस मचलता है। मुद्दा हल नहीं होता, बस उछलता है। जंग मैदान पर नहीं, मीडिया पर जारी है। और आज तेरी तो कल मेरी बारी है। क्या neet एग्जाम वास्तव में पेपर लीक हुआ है? क्या वापस होना चाहिए? ये दोनों ही सवाल मेरे इंटरेस्ट के नहीं है। सवाल ये है, क्या एनटीए इस बात की गारंटी दे सकता है कि 2025 में पेपर लीक नहीं होगा और बच्चों को मेंटल स्ट्रेस नहीं होगा? उनको भी जो सेलेक्ट हो गए हो जाएंगे और उनको भी जो सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे बॉर्डर पर रह जाएंगे। फिलहाल मीडिया में बहुत सारी खबरें हैं, लेकिन मैं ये जानना चाहता हूं, क्या एनटीए ये श्योरिटी दे सकता है? नहीं दे सकता, क्योंकि पेपर ऑफलाइन हो रहा है और अगले साल 26 लाख लोग बैठ रहे होंगे भारत के कोने-कोने तक। जिस देश में जहां की सरकार चुनाव अच्छे से नहीं करवा पाती, चुनाव इस तरीके से हो जाते हैं कि कोई बूथ पे कब्जा कर लिया जाता है, कहीं पर फायरिंग हो जाती है, वहां पेपर फेयर तरीके से करवाना असंभव सा लगता है। एनटीए को मैं एक बेसिक सजेशन दूंगा, क्योंकि मैंने जब एग्जाम पास किया था उस वक्त सीबीएसई पेपर करवाती थी। एनटीए हालांकि सीबीएसई का ही विंग है, उस वक्त प्री और मेंस हुआ करता था। अगर वो प्री और मेंस का पैटर्न फिर से आ जाता है, पहली सलाह, तो हो सकता है कि अगली बार पेपर लीक ना हो। 24 लाख, 25 लाख, 26 लाख जितने लोग बैठेंगे उसमें से बहुत सारे लोग पहले ही बाहर हो जाएंगे। और प्रीलिम्स के बाद जब मेंस होगा तो आप फेयर एग्जाम होगा, कंट्रोलिंग आसान होगी, 1 लाख 1.5 लाख लोगों का पेपर करवाना होगा जो ईजी होगा, या फिर ऑनलाइन हो जाए जो कि बहुत मुश्किल है। फिलहाल ये खबरें हैं, ये खबरें हैं। अगर धुआं उठ रहा है तो आग भी लग गई होगी, यूं ही परवाने शौक शौक में जला नहीं करते। जब मैं ये वीडियो क्रिएट करता हूं तो कुछ लोग कहते हैं कि व्यूज का चक्कर है बाबू भैया। मैंने उस क्वालिटी का कंटेंट भी क्रिएट किया है जिसको क्रिएट करने में महीनों लग जाते हैं, बिना एडवर्टाइजमेंट चलाए उन पर, देश के लिए, क्योंकि जो कुछ भी किया है देश की जनता के लिए किया है, उनके भले के लिए किया है। आज मेरे भी बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, बहुत सारे 700 भी क्रॉस कर रहे हैं, ऑनलाइन में 715 भी हैं, वो सेलेक्ट हो रहे हैं। अगर मैं बात कर रहा हूं तो मैं उनके अगेंस्ट में भी जा रहा हूं, लेकिन जाना पड़ता है कई बार, क्योंकि बात ये नहीं है कि जिन लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया उनको जेल भेज दिया जाएगा, हो सकता है वो एक साल में छूट जाएंगे, उनका क्या जो पाँच पाँच दस दस सालों से दस बाई आठ के कमरों में बंद है, जिनके बाहर तिहाड़ जेल नहीं लिखा हुआ, लेकिन तैयारी कर रहे हैं, जिनके खाने का पता है ना सोने का पता है, और वो बॉर्डर पर अटक गए हैं। इसलिए क्योंकि कुछ लोग भ्रष्टाचार करके, पेपर को लीक करके गलत तरीके से मेडिकल कॉलेजेस में पहुंचेंगे और डकैत बनेंगे, डॉक्टर नहीं।
भगवान पेपर लीक होने से बनता है, भीख मांगने से बनता है, तो बड़े अफसोस की बात है, शर्म आती है मुझे देश के ऐसे डॉक्टरों पर जो आगे जाकर भगवान कहलाएंगे, पेपर लीक करके भीख मांग कर जो आगे बढ़ रहे हैं। साठ साठ करोड़ में देश की स्वास्थ्य सेवाओं का सौदा हो रहा है। अफसोस की बात है, जिस देश में 140 करोड़ लोग रहते हो, वहां 60 करोड़ में, सिर्फ 60 करोड़ में 50 पैसे होता है वो, अगर हर सिटीजन को काउंट किया जाए तो। देश का सिस्टम बिक गया है, स्वास्थ्य सिस्टम बिक गया है, गवर्नमेंट को परवाह नहीं है। 250 करोड़ का खर्चा होगा अगर वापस से neet का एग्जाम होता है तो 250 करोड़, और ये खर्चा गवर्नमेंट के ऊपर जाएगा। गवर्नमेंट का सीधा कॉन्सेप्ट है, जहां पर खर्चा हो रहा हो वो चुनाव में करो, बाकी और नहीं करना है। 250 करोड़ कौन देगा? कैंडिडेट से आपने लिए, वो वापस नहीं देंगे, क्योंकि fair neat and clean exam करवाने की आपकी ड्यूटी थी, आप नहीं करवा पाए, तो अब आपको ये झेलना पड़ेगा, ये सब बातें समझनी पड़ेगी। ये देखिए, 15 रिपोर्ट है कह रही है कि बिहार में neet के एक दिन पहले रातों रात रटवाया था पूरा पर्चा, 40 लाख में सौदा हो गया, मसौदा हो गया। कोई इसकी बात करने को तैयार नहीं। देखिए, धुआं उठ रहा है तो आग लगी है, ये तो तय है। क्या पेपर वापस करवाना एक सॉल्यूशन है? फिलहाल के लिए एक सॉल्यूशन है। क्या हर बार, जब हर बार आपको neet दो बार ही करवाना है तो क्यों ना प्री और मेंस की फॉर्मेट में करवा लेते हो? सॉल्यूशन यही अटकेगा। यूपीएससी इतना बड़ा एग्जाम है, उसका पेपर लीक नहीं होता है, और होता भी है तो प्रीलिम्स और मेंस है सेग्रीगेशन हो जाता है, इंटरव्यू है, जहां मल्टीपल स्टेप होते हैं वहां पर भ्रष्टाचारी लोग हट जाते हैं। अच्छा, एनटीए बहुत स्मार्ट है, एनटीए उतना बेवकूफ नहीं है जितना आप लोग समझते हो। ये क्या करते हैं, पेपर को सिंपल बनाते हैं, बहुत सिंपल बनाते हैं, ताकि अगर पेपर लीक भी हो जाए तो लोग प्रोटेस्ट ना करेंगे, क्योंकि उनके 700 नंबर आ रहे होते हैं, 710 आ रहे होते हैं, 720 आ रहे होते हैं, तो वो प्रोटेस्ट ही ना करें और अपना काम चलता रहे। अगर पेपर टफ हो, किसी के भी नंबर नहीं आए, सिर्फ उसी के नंबर आए जिसके पास लीक हुआ पेपर पहुंचा, तो बहुत लोग प्रोटेस्ट करेंगे। एनटीए स्मार्ट है। फिलहाल ये न्यूज़ है। एनटीए फिर डिनाई कर रहा है क्योंकि 250 करोड़ कौन दे, दिक्कत ये है। अगर ऑनलाइन होता तो फटाक से करवा देते, खर्चा तो है ही नहीं। Paper transportation, paper creation, paper printing, बहुत सारी सिक्योरिटी, सेफ्टी, आधे पेपर की तो सील खुली हुई मिली थी कई लोगों के, मेरे पास मैसेज आए हैं। अब मुझे नहीं पता, ये देश की अदालत तय करे। आप ट्विटर पर इस वीडियो को पहुंचाएं और जनता को, देश, देश की सरकार को टैग करें, जनता को अवेयर करें और ये बताएं कि कैसे देश के स्वास्थ्य सिस्टम के साथ में खिलवाड़ हो रहा है। ऐसे डॉक्टर बन रहे हैं जो डकैत थे शुरुआती दौर से ही, तो डकैती करके वहां पर पहुंचे, वो देश के सिस्टम को क्या संभालेंगे।
देश के एजुकेशन सिस्टम को जो करप्ट करके वहाँ तक पहुँचे हैं, वो देश के हेल्थ सिस्टम को क्या ठीक करेंगे? अरेस्ट क्यों हो रहे हैं? अगर एनटीए ये कह रहा है कि पेपर लीक नहीं हुआ तो एनटीए को जाके इनके पक्ष में गवाही देनी चाहिए, सबूत देने चाहिए कि भाई नहीं नहीं, निर्दोष है, इनको छोड़ दो, क्यों गिरफ़्तार कर रहे हो इनको? पेपर तो लीक हुआ ही नहीं है, तो क्या या तो पुलिस पागल है या एनटीए पागल है, दोनों में से एक को पागल डिक्लेयर करना मस्ट है, क्योंकि दोनों ही अदालतों का समय खराब कर रहे हैं। मेरे को समझ में ही नहीं आ रहा है कि ये चल चल क्या रहा है इस देश में। एनटी को जाना चाहिए कोर्ट में, बोलना चाहिए कि नहीं नहीं इनको गिरफ़्तार मत करो, ये तो पाँच पांडव हैं जो कौरवों के खिलाफ युद्ध लड़ रहे थे, आपने गिरफ़्तार क्यों कर लिया उनको? देश चलता नहीं, बस मचलता है, मुद्दा हल नहीं होता, बस उछलता है। जंग मैदान पर नहीं, मीडिया पर जारी है, और आज तेरी तो कल मेरी बारी है। मैं फिर कह रहा हूं, पेपर वापस करवाना लॉन्ग टर्मल सॉल्यूशन नहीं है, लेकिन शॉर्ट टर्मल सॉल्यूशन है उन लोगों के लिए जो बड़ी दिक्कतों के बावजूद, फाइनेंशियल टफनेस के बावजूद मेहनत करके पढ़े हैं और सिलेक्शन नहीं हो रहा। मार्जिन पर अटक जाएंगे, 500 भ्रष्टाचारी अंदर घुस जाएंगे और 500 मेहनत करने वाले अगर रह जाएंगे तो ये देश के सिस्टम का फेल्योर है। 500 बहुत होते हैं। देश एक मछली, एक सेब पूरी सेब की पेटी को सड़ा देती है। तो सोचो 500 लोग घुस जाएंगे उस सिस्टम में तो हर साल ये सिस्टम सेट हो जाएगा। मैं फिर कह रहा हूं 2025, 26, 27 सब लीक होंगे अगर इसी तरीके से पेपर होता रहा तो। मैं फिर रिक्वेस्ट करता हूं, आप एनटी को निकम्मी कहें, नालायक कहें, टेस्टिंग एजेंसी कहें, मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उन लोगों का क्या जो भ्रष्टाचारियों की वजह से मेडिकल कॉलेज तक नहीं पहुंच पाएंगे। जवाब दीजिए, मैं फेयर डिस्कशन को तैयार हूं। आप जो वीडियो देख रहे हैं इसमें कमेंट डालिए। मैं उन मुझे उन लोगों की भी चिंता है जो बहुत मेहनत करके 700 नंबर लाए हैं, उनका क्या? उनको वापस स्ट्रेस आएगा, वो रिलैक्स हुए थे, वो वापस स्ट्रेस में चले गए, उनका क्या? लेकिन उनका भी क्या जो भ्रष्टाचारियों की वजह से कॉलेज में नहीं जा पाए? न्याय क्या है आप बताइए। इस वीडियो को ट्विटर पे पहुंचाइए और भारत की सरकार से जवाब मांगिए कि कर क्या रहे हैं आप। अब की बार कोई सी भी सरकार हो, लेकिन स्वास्थ्य सिस्टम अगर ठीक होगा तभी सरकार का दिया हुआ बीमा काम करेगा कि हम 5 लाख का सपोर्ट दे रहे हैं, 10 लाख का सपोर्ट दे रहे हैं, स्वास्थ्य सपोर्ट दे रहे हैं, हेल्थ सपोर्ट दे रहे हैं। अगर डॉक्टर ही आपने ऐसे बना दिए प्रभु, तो आपका बीमा भी काम नहीं करेगा। धन्यवाद।